नमस्ते विद्यार्थियों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल गणित एकेडमी इंजीनियरिंग लेक्चर्स में। तो आज का जो वीडियो सेशन है इसमें हम NPCIL का इंटरव्यू प्रोसेस के बारे में बात करेंगे। तो रिसेंटली NPCIL ने आपका एग्जीक्यूटिव ट्रेनी के लिए अपना पोस्ट इन्होंने रिलीज़ किया था। तो इसमें जो है इंटरव्यू आपका बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करने वाला है इस रिक्रूटमेंट प्रोसीजर में। तो आज मैं उसी के ऊपर बात करने वाला हूँ, ठीक है। तो वीडियो को एंड तक आप लोग ज़रूर देखिएगा और अगर आप लोग मेरे साथ कनेक्ट होना चाहते हैं तो आप मेरे टेलीग्राम चैनल पे या telegram group पे कनेक्ट कर लीजिएगा, तो उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। तो चलिए फिर वीडियो सेशन को स्टार्ट करते हैं। तो देखिए यहाँ पे जो सबसे बेसिक इंफॉर्मेशन है, तो शॉर्टलिस्टिंग जो होगा ये 1:12 पे होगा। तो अगर आपने मेरा पिछला वीडियो देखा होगा तो वहाँ पे मैंने बात किया है एग्जैक्टली कितने कट ऑफ पे आपको अप्लाई करना चाहिए डिफरेंट स्ट्रीम के लिए। तो अगर आपने नहीं देखा है वो वीडियो को तो अभी यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में आपके ऊपर वीडियो में लिंक आएगा, तो आप उसको क्लिक करके वो वाले वीडियो को देखिएगा ज़रूर। तो यहाँ पे जो शॉर्टलिस्टिंग होगा this will be done in the ratio of 1:12, 1:12 में आपको सिलेक्ट किया जाएगा। इक्वल वेटेज होगा आपका 2020 के score, 2021 या 2022। तो जिसमें भी आपका हाईएस्ट गेट score है इन 3 सालों में, तो आप उसका गेट score लीजिए वो वाले साल का और अप्लाई कीजिएगा। और जो फाइनल सिलेक्शन है ये सिर्फ और सिर्फ इंटरव्यू पे बेस होगा। आप एज्यूम कीजिए कि यहाँ पे अगर आपका गेट score इसी ब्रांच में 716 है, ठीक है, और 716 जो है वो EC का कट ऑफ है इस साल। तो यहाँ पे मैं आपको बोल दूं कि इंटरव्यू में मैटर नहीं करेगा कि आप लास्ट कैंडिडेट थे जो कि कट ऑफ में सिलेक्ट हुए थे। अगर आपका इंटरव्यू यहाँ पे बहुत अच्छा जाता है तो आपका सिलेक्शन पक्का है यहाँ, ठीक है। तो इंटरव्यू ही जो है ये अब आपको सिर्फ डिसाइड करेगा कि आपको जॉब मिलने वाला है कि नहीं मिलने वाला। तो यहाँ पे जो मिनिमम रखा हुआ है, मिनिमम मार्क्स आपको जो चाहिए वो है मिनिमम 70% मार्क जनरल के लिए और अदर्स के लिए 60%। तो अगर आपको 100 मार्क में से आप अगर जनरल कैटेगरी से और अगर आपको 69 मार्क मिल जाता है इंटरव्यू में तो आपको फिर रिजेक्ट कर दिया जाएगा, यहाँ पे आपको सिलेक्ट नहीं किया जाएगा, ठीक है। तो अब देखिए इंटरव्यू के बारे में मैं आप लोगों से थोड़ा बात करता हूँ कि इंटरव्यू यहाँ पे कैसे होने वाला है। तो देखिए इंटरव्यू के बारे में अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे पैनल जो है डिफर करेगा, 6 से 10 मेंबर हो सकते हैं एक पैनल में। तो ऑफलाइन इंटरव्यू होगा, आपको बुलाया जाएगा, तो 6 भी मेंबर हो सकते हैं या 10 मेंबर हो सकते हैं, it depends, ठीक है। अब एवरेज जो इंटरव्यू का ड्यूरेशन होगा, क्योंकि ये प्योरली टेक्निकल इंटरव्यू है, आपका टेक्निकल नॉलेज को चेक किया जाएगा इंटरव्यू में कि आप कितना एक कंसेप्ट को समझते हैं, अंडरस्टैंडिंग लेवल आपका कितना है।
तो एवरेज जो इंटरव्यू का ड्यूरेशन देखा गया है, चाहे वो NPCIL हो, चाहे बार्क हो, चाहे इसरो हो, ठीक है, तो it is somewhere around 30 से लेके 45 मिनट्स तक। लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है अगर आपका एज्यूम कीजिए कि 25 मिनट हुआ तो आप डर गए, अरे मेरा इंटरव्यू तो खराब हो गया, बस खत्म। ऐसा बिल्कुल नहीं है, ये डिपेंड करता है। ये एवरेज की मैं बात किया कि 30 से 45 मिनट्स का एवरेज होता है, ठीक है। तो यूजुअली जो कैंडिडेट्स होते हैं समवेयर अराउंड 35, कभी कभी तो 50 मिनट्स तक भी इंटरव्यू गए हुए। अगर आप यहाँ पे फोरम वगैरह जैसे कि कोरा हो गया या फेसबुक हो गया, अगर आप यहाँ पे रीड करेंगे तो वहाँ पे दिखेगा कि कुछ कुछ जो लोग सिलेक्ट हुए हैं उनका इंटरव्यू करीबन 50 मिनट्स के आसपास भी चला है। तो एवरेज जो ड्यूरेशन होता है that is your 30 to 45 minute. और एक चीज मैं आपको बोल दूं कि पैनल में जो भी मेंबर होंगे, अगर एज्यूम कीजिए आपको एक क्वेश्चन उन्होंने पूछा और आपने उसका एग्जैक्ट आंसर आप उनको नहीं दे पाए, तो वो आपको थोड़ा बहुत हिंट देंगे। या अगर आपसे उन्होंने एक क्वेश्चन पूछा और आपको एकदम ही बिल्कुल भी नहीं पता, तो वो आपको सिंपल सा हिंट देंगे। जैसे कि एक क्वेश्चन पूछा, आपने बोला कि सर मुझे नहीं आता है, तो वो आपको नेक्स्ट क्वेश्चन में थोड़ा सा हिंट देके और एक क्वेश्चन पूछेंगे कि अब बताओ इसका आंसर क्या है। तो ये पैनल मेंबर जो होते हैं ये आपको बहुत ही कंफर्टेबल फील करवाएंगे। कभी कभी आपके ऊपर कुछ एक बैंटर भी, मतलब एक हेल्दी बैंटर, बैंटर मतलब क्या होता है, एक इजी सा जोक आपके ऊपर क्रैक करके they will smile with you. तो इससे क्या होता है कि आपको एक कंफर्टेबल कंफर्ट जोन में वो लोग लेके आते हैं इंटरव्यू के दौरान। नहीं तो क्या होता है इंटरव्यू के दौरान जो एस्पिरेंट्स मतलब फर्स्ट टाइम जाते हैं इंटरव्यू फेस करने, तो काफ़ी डर जाते हैं, क्योंकि ये क्या होता है एक मतलब स्ट्रेसफुल प्लेस होता है। तो वहाँ पे क्या होता है कि इंटरव्यू हो गया तो वहाँ पे स्ट्रेस थोड़ा सा क्रिएट हो जाता है, ठीक है। तो इसी वजह से पैनल मेंबर आपको ऐसा बिल्कुल भी कभी फील नहीं करवाएंगे कि आप मतलब आपको आता ही नहीं है, ऐसा कुछ नहीं करेंगे, ठीक है। तो आपको देखिए कुछ कुछ चीज़ों का ध्यान रखना है, जैसे कि हर कोई भी इंटरव्यू में अगर आप जाओगे तो अबाउट योरसेल्फ आपको प्रिपेयर कर लेना है, आपके फैमिली के ऊपर, आपके फादर या आपके मदर कहाँ पे काम करते हैं, आपके भाई बहन, आपके हॉबीज़, ये सब के ऊपर आपको थोड़ा सा प्रिपेयर करके जाना है कि आप बेसिकली क्या है, कौन है, आपने इतने साल तक क्या किया, ठीक है। तो इसके ऊपर थोड़ा सा प्रिपेयर करना है। और एक चीज़ मैं बोल दूं कि अगर सपोज कीजिए कि आपने जैसे कि 2019 या 2018 में आपने क्या किया है, बीटेक कंप्लीट कर लिया है, उसके बाद 1-2 साल का आपका गैप है, ठीक है, तो आप वो गैप में क्या किए इसके ऊपर थोड़ा सा आप मतलब वो लोग आपसे पूछेंगे कि आप इस गैप के दौरान आपका क्या जर्नी था, आपका क्या बैक स्टोरी है, ये आपसे ज़रूर पूछा जाएगा। तो इस पर थोड़ा सा आप लोग फोकस कर लीजिएगा। ऐसे नहीं कि आप जाके बोल दिए मैं तो सो रहा था एक साल तक, मेरे को कुछ समझ में नहीं आ रहा था, नहीं, आपको एक अच्छा सा आंसर प्रिपेयर करके जाना है कि नहीं मैं ये गवर्नमेंट जॉब्स के लिए प्रिपेयर कर रहा था लेकिन मुझे सक्सेस नहीं मिला है, तो अभी की मिला है, तो ये सब आपको थोड़ा सा प्रिपेयर करके जाना है, ठीक है।
अब now next question क्या है, और एक क्वेश्चन जो कि बहुत ज़्यादा पूछा जाता है, वाई ज्वाइन NPCIL। तो इसका भी एक बहुत अच्छा सा आंसर आपके पास रेडी होना चाहिए कि आप NPCIL join क्यों करना चाहते हैं, या अगर आप कोई दूसरे जॉब में हैं, ठीक है, जैसे कि आप अगर अज्यूम कर लीजिए IOCL में है या ONGC में है, तो आप क्यों उसको क्विट करके NPCIL को ज्वाइन करना चाहते हैं। इसके ऊपर आप एक छोटा सा अपना प्रिपरेशन करके ज़रूर जाइएगा। अगर आप जॉब से जा रहे हैं दूसरे कोई PSU या प्राइवेट जॉब से अगर जा रहे हैं, या फिर अगर आप डायरेक्टली कॉलेज से जा रहे हैं तो भी आपको प्रिपेयर करना है कि NPCIL आप क्यों ज्वाइन करना चाहते हैं। अब देखिए वहां पे जो नेक्स्ट आप लोगों से पूछा जाएगा, अगर आप जॉब कर रहे हैं अभी तो उस जॉब के बेसिस पे ही आपको क्वेश्चन करना स्टार्ट किया जाएगा कि आपका क्या जॉब रोल है, आप क्या कर रहे हैं, आप कैसे NPCIL को हेल्प कर सकते हैं अपने प्रीवियस जॉब के एक्सपीरियंस से। ये सब चीज़ें आपसे पूछा जाएगा डायरेक्टली, या आपका जो भी इंटर्नशिप है उससे आपको क्वेश्चंस आएंगे, या फाइनल ईयर प्रोजेक्ट, तो इनसे तो आपको क्वेश्चंस आने ही आने हैं। तो अगर आप जॉब से है तो आपको जॉब रिलेटेड आपका जो भी है फील्ड उसको बहुत अच्छे से प्रिपेयर करना है, जितने भी साल आपने जॉब किया है उसके बारे में। अगर आपने इंटर्नशिप किया है तो इंटर्नशिप रिपोर्ट अच्छे से पढ़ के जाइएगा, ठीक है, क्योंकि उससे आपको ज़रूर क्वेश्चंस करेंगे ये लोग। और फाइनल ईयर प्रोजेक्ट, तो आपको फाइनल ईयर प्रोजेक्ट का भी रिपोर्ट बहुत अच्छे से प्रिपेयर करना है। तो जिन्होंने भी ग्रुप प्रोजेक्ट किया है या प्रोजेक्ट में इतना ध्यान नहीं दिया है, तो मैं उनसे बोलूँगा कि आप प्रोजेक्ट के ऊपर अच्छे से तैयारी कीजिएगा, क्योंकि क्वेश्चंस आपको प्रोजेक्ट से ही स्टार्ट होने वाला है। अब नेक्स्ट अगर बात करूं क्या होगा, तो आपसे देखिए ये मेरे को पहले बोल देना चाहिए था कि पहले ये लोग आपसे पूछेंगे आपके फेवरेट सब्जेक्ट, फिर उसी से रिलेटेड आपके जॉब और इंटर्नशिप और फाइनल ईयर प्रोजेक्ट से क्वेश्चंस आना स्टार्ट होगा। तो फेवरेट सब्जेक्ट्स आपसे पूछा जाएगा। तो कोई भी आप टेक्निकल, एकदम core technical research oriented interviews अगर देने जाएंगे तो वहां पे आपको आपके फेवरेट सब्जेक्ट्स पूछे जाएंगे। तो यहाँ पे मैं बोलूंगा कि आप 4 से 6 फेवरेट सब्जेक्ट्स अपने प्रिपेयर कर लीजिए, गेट वाले सब्जेक्ट्स, ठीक है। तो अगर आप इसी से है तो आप अपने कोर सब्जेक्ट्स प्रिपेयर करिए, अलॉन्ग विद that आप प्रिपेयर करिए सर्किट थ्योरी, आप प्रिपेयर कर लीजिए कंट्रोल सिस्टम्स, ठीक है, और अपने जो भी कोर सब्जेक्ट्स है जैसे कि EDC हो गया, एनालॉग इलेक्ट्रॉनिक्स हो गया, कम्युनिकेशन हो गया। अगर आप इंस्ट्रूमेंटेशन बैकग्राउंड से है तो आप फिर से कंट्रोल सिस्टम, सर्किट प्रिपेयर कर लीजिए। मेजरमेंट बहुत फोकस करेंगे, अगर आप इलेक्ट्रिकल से है तो भी आप मेजरमेंट पे बहुत अच्छे से फोकस करेंगे। फिर अगर आप इंस्ट्रूमेंटेशन से है तो sensors and transducer, analogue electronics जरूर पढ़ के जाइएगा, उसमें भी ओपैम्प, मैं बार बार बोलूंगा ओपैम्प के ऊपर आप बहुत अच्छे से मतलब एकदम तैयारी कीजिएगा, ठीक है।
और फिर आ जाता है ऑप्टिकल कम्युनिकेशन, ठीक है। तो इंस्ट्रूमेंटेशन के अगर आप है तो ऑप्टिकल कम्युनिकेशन भी आपको पढ़ के जाना है। और अगर मैं बोलूँ इलेक्ट्रिकल, तो इलेक्ट्रिकल के लिए आपके जो भी कोर सब्जेक्ट्स है, पावर इलेक्ट्रॉनिक्स सबसे मेन है उसमें, फिर आ जाता है आपका मशीन्स, मेजरमेंट, फिर आता है आपका कौन सा, ये एकदम मैं भूल गया, मतलब सर्किट थ्योरी, कंट्रोल सिस्टम्स, ठीक है। तो ये जितने भी सब्जेक्ट्स है ये आपको प्रिपेयर करना है। सबसे जो इंपॉर्टेंट पावर इलेक्ट्रॉनिक्स आपको प्रिपेयर करना है। अब यहाँ पे अगर आप फेवरेट सब्जेक्ट्स में जाके एकदम आसान आसान से चार सब्जेक्ट बोल दिए और आप वहाँ पे भी कुछ बोल नहीं पा रहे तो इमीडिएटली आप रिजेक्ट हो जाएंगे, ठीक है। तो कोर सब्जेक्ट्स का आपका नॉलेज होना चाहिए। और साथ ही यहाँ पे मैं एप्लीकेशंस लिख के आया हूँ। एप्लीकेशंस का मतलब क्या है कि आप कुछ चीज़ को पढ़े, ठीक है। जैसे कि अगर मैं एक एग्जाम्पल दूं आपसे, अगर मैं बोलूं कि ओपैम्प तो हमने पढ़ा है, अब ओपैम्प का आप एक चिप बताइए, तो आप अगर बोल दिए सर मुझे तो मतलब अच्छा हमने तो बस किताब में पढ़ा है सर ओपैम्प ऐसा दिखता है, ये है, और सब कुछ बता दिया आपने जो भी बुक में लिखा हुआ है, ठीक है, कि ये नॉन इन्वर्टिंग है, ये इन्वर्टिंग है, यहाँ पे प्लस माइनस VCC minus VCC, सब आपने ज्ञान दे दिया। लेकिन फिर मैं आपसे बोला कि एक चिप बताओ और आप बता नहीं पाए, ठीक है। तो ये एक बहुत ही नेगेटिव इम्पैक्ट शो करेगा कि आपके अंदर थ्योरेटिकल नॉलेज तो है लेकिन आप प्रैक्टिकल नॉलेज बिल्कुल भी नहीं है। तो जो भी आप पढ़े अभी उसका रियल लाइफ में एग्जाम्पल इसको ज़रूर दिमाग में रख के पढ़िए। और एक चीज़, अगर आप स्पेसिफिकली NPCIL या बार्क या इसरो के लिए तैयार कर रहे हैं तो ये ज़रूर पढ़िए कि आपने जो चीज़ पढ़ा अभी, ठीक है, इसको आप कैसे वहाँ पे कहाँ पे उसका यूजेज है, इसके ऊपर ज़रूर फोकस कीजिए, ठीक है। तो ये चीज़ ज़रूर फोकस होना चाहिए। जैसे कि मेरे एक फ्रेंड को उन्होंने मतलब उनको पूछा गया था इसरो के इंटरव्यू में कि बेसिकली इसका जो होता है वो IC 741 होता है, सबसे कॉमनली जो यूज़ होता है। तो उससे पूछा गया था कि IC 741, उसने बोला था, उससे पूछा गया कि IC 741 का प्राइस क्या होता है। तो अब उसको पता नहीं था ये, उसने बोल दिया सर it's very costly, है ना। कॉस्टली तो उसको क्वांटिफाई करने बोला कितना कितने पैसे का है, तो उसने कह दिया कि sir it is somewhere around 2000 rupees. लेकिन IC 741 जो आता है वो 20 रुपए का आता है, ठीक है, 20 या 25 रुपए का मैक्सिमम अगर आप मार्केट से खरीदोगे, अगर बल्क में खरीदोगे तो और भी कम हो जाता है। तो एक प्रैक्टिकल नॉलेज आपके पास होना चाहिए, ठीक है। अगर आप पढ़ रहे हो तो प्रैक्टिकल नॉलेज आपके पास बहुत ही इंपॉर्टेंट है जब आप इस टाइप के इंटरव्यू अटेंड करते हो। तो मैं बोलूंगा जब भी आप पढ़ो एक टॉपिक को ठीक है। जैसे कि अगर आप मेजरमेंट पढ़ रहे हो तो मेजरमेंट में CRO पढ़ा, अब CRO में कैसे ऑपरेशंस होते हैं, लिसाजस पैटर्न क्या होता है, ठीक है, ये सब आप कहाँ पे यूज होता है लिसाजस पैटर्न, या CRO basically कहाँ NPCIL में कौन से जगह पे यूज होगा, इतना तो नहीं पूछेंगे खैर, लेकिन एक नॉर्मल CRO का यूजेज कहाँ पे होगा, ये सब चीजें आपको बिल्कुल अच्छे से पता होना चाहिए, ठीक है। और अगर आपसे पूछ ले कि एक CRO ऐसे बताओ कि कौन से कंपनी ने CRO बनाया है, तो ये सब चीजें आपको पता होना चाहिए, ठीक है। तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं कि आपको आउट ऑफ the box या आउट ऑफ the world कुछ भी पूछ लिया जाएगा, ऐसा नहीं। बस यही है कि आपसे एक्सपेक्ट किया जाता है, ठीक है, कि आप थोड़ा बहुत जाने, ठीक है, थोड़ा बहुत कोई भी चीज का रियल लाइफ एप्लीकेशन आपको पता होना चाहिए। अब नेक्स्ट बात करता हूं कि आंसर, अगर आपको कोई चीज का आंसर नहीं पता है तो बहुत टाइम क्या होता है, क्योंकि हम तो इंजीनियर है और वाइवा तो देना हमारे खून में होता है, तो वाइवा में तो हम जाके कुछ भी बोलते रहते हैं, मतलब इधर उधर कहानी सुनाते हैं। तो ये और NPCIL, viva और NPCIL दोनों बहुत अलग है, ठीक है। यहाँ पे जाके आपको वाइवा की तरह नहीं ट्रीट करना है इसको। अगर आपको कोई चीज़ सच में नहीं आता है तो आप उसको एकदम ऑनेस्टली बोलिए कि मेरे को नहीं आता है, और अगर जितना आता है उतना ही आप बोलिए, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए मैंने लिख के रखा है, do not say anything that you don't know. आप अगर वहां जाके कुछ अलग अलग सा टर्म यूज कर रहे हैं तो एक चीज मैं आपको बोल दूं, ये ना बेसिकली एकदम चेन में चलता है, ठीक है। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल आपने कंट्रोल सिस्टम यहाँ पे आपको बोला गया, मैं एक एग्जाम्पल दे रहा हूँ, ठीक है। कंट्रोल सिस्टम में आपको बोला गया कि कितने तरीके का, सबसे पहले ये पूछ लिया जाएगा कि हम कौन सा कंट्रोल सिस्टम पढ़ते हैं, तो आप बोलोगे क्लासिकल कंट्रोल सिस्टम। फिर बोला जाएगा क्लासिकल कंट्रोल सिस्टम में बेसिकली सिस्टम को किन दो प्रकार में क्लासिफाई किया जाता है, तो आप बोल दोगे क्या, open loop system, close loop system. फिर आपसे बोलेगा कि क्लोज लूप सिस्टम कितने तरह से सब क्लासीफाई होता है, आप बोलेंगे पॉजिटिव और नेगेटिव फीडबैक सिस्टम। फिर पूछा जाएगा कि स्टेबिलिटी बताओ किसका ज्यादा होता है, किसमें गेन कम हो जाता है। तो ये ना चेन में ही चलते रहता है, आप जो जो चीजें बोलते जाएंगे उसी को ये लोग होल्ड करके नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए पूछेंगे। तो ऐसा कोई भी चीज ना बोलिए जो कि आपको पता नहीं है, जिसके बारे में आपको डेप्थ नॉलेज नहीं है। अगर आप बोलेंगे तो आप अटक जाएंगे और वहां पे एक नेगेटिव इंपैक्ट आएगा। तो इसीलिए मैं बार बार बोलूंगा कि आपको ऑनेस्टली जो भी आता है आपको बस उतना ही बोलना है। और अगर आपको एक डायरेक्ट क्वेश्चन इन्होंने पूछा और आपको उसके बारे में थोड़ा सा मतलब पता है कि हाँ ऐसा होता है लेकिन एग्जैक्ट नहीं पता है, तो आप उनसे पूछिए कि सर क्या मैं गेस कर सकता हूँ, एक क्या मैं गेस लूँ, with your permission can I take a guess, अनुमति मांगिए, ठीक है, अनुमान लगाने का। तो अगर वो लोग बोलते हैं कि ठीक है आप एक गेस लीजिए, तो उससे क्या होता है, एक पॉजिटिव इंपैक्ट पड़ता है कि नहीं आपने पहले पूछा, आपको पता नहीं था, आपने पूछा कि हाँ मेरे को गेस करना है, तो वो क्या होता है कि एक अच्छा सा इंपैक्ट प्रेजेंट करता है इंटरव्यूअर के ऊपर कि नहीं आप गेस कर रहे हैं तो आप उनसे बोल रहे हैं कि नहीं मैं गेस कर रहा हूँ, ठीक है। तो कभी भी गेस अगर आप करते हैं तो एक बार उनको बोल दीजिए कि सर मैं इस क्वेश्चन का आंसर जो है गेस कर रहा हूं, तो ये सही भी हो सकता है गलत भी हो सकता है, ठीक है। और एक चीज मैं बोल दूं कि आपको जो है व्हाइट बोर्ड पे ये एक्सप्लेन करने बोलेंगे ही बोलेंगे 100%। तो जो लोगों को स्टेज फियर है, ठीक है, ये बोल देता हूं मैं, स्टेज फियर होता है बहुत लोगों को, बहुत लोगों को क्लास के टॉपर होते हैं, मार्कशीट में, मतलब सॉरी मार्कशीट बोल रहा हूं, जो एग्जाम शीट होता है उसमें भयंकर एकदम भयानक आंसर लिखेंगे मस्त वाला, लेकिन जो ही उनको बोलेंगे कि जाओ बोर्ड पे जाके एक्सप्लेन कर दो ना, तो एकदम मतलब वो लोग फ्रीज हो जाते हैं, नहीं बोल पाते। तो व्हाइट बोर्ड में एक्सप्लेन आपको करना ही करना है। तो सबसे बेस्ट रहेगा क्या कि आपको अभी एक छोटा सा, ऐसा नहीं कि एकदम बड़ा वाला व्हाइट बोर्ड खरीद लिए, ठीक है, 200-250 रुपए का व्हाइट बोर्ड आता है, उसमें आप क्या कीजिए कि जब भी आप एक कंसेप्ट को एक्सप्लेन करने जाते हैं, जैसे कि अगर मैं बोल दूं कि चलो बोर्ड प्लॉट एक्सप्लेन कर दो, ठीक है, तो अगर आपको एक्सप्लेन करने बोला जाता है तो आप एक क्या करेंगे, कैमरा, मतलब मोबाइल तो सबके पास है एकदम, है ना, मोबाइल उठा लो और कैमरा ऑन कर लो, रिकॉर्डिंग में डाल दो और देखो कि आप एक्सप्लेन कितने फ्लो में कर सकते हो, ठीक है। क्योंकि जब आप रिकॉर्डिंग करोगे ना तो सामने आपको ये फील आना स्टार्ट होगा कि बाद में ये लेक्चर को मैं रिव्यू करूंगा या करूंगी जो भी है, तो वहां पे आपको पता रहेगा ना, जबकि आप सामने फिर से इस वीडियो को देखोगे तो आपको ना वहां पे सेम वही वाला स्टेज फियर आएगा। तो मैं आपको बताता हूँ कैसे मेरे को ये पता। तो जब मैं पहली बार पढ़ाना स्टार्ट किया था ऐसे ऑनलाइन, ठीक है, तो मुझे भी मतलब ऐसे लगने लग गया था कि यार वो फियर जो आता है ना अंदर से, वो वाला लगा था। लेकिन अब आप मेरे को बोलोगे कि आप कोई भी विषय पे बात कर लो तो कर लूंगा, तो वो फियर ना धीरे धीरे जाएगा जब आप उस पर प्रैक्टिस करोगे। और अगर और भी अच्छा है तो आपके घर में अगर छोटे भाई बहन है तो आप उनको बुला के बोलो कि बैठो यार मेरे साथ, मैं एक कंसेप्ट एक्सप्लेन करता हूँ, भले ही उनको कुछ समझ में ना आए, या आपके पेरेंट्स मम्मी पापा जो भी, या दादी दादा जो भी है घर में, उनको बोलो कि आप मेरे साथ थोड़ा सा टाइम स्पेंड करो, आप बस देखो कि मैं फ्लो में कैसे बोलता हूँ, अटकता तो नहीं हूँ कहीं, कहीं ऐसा तो नहीं कि मतलब मैं बोलते बोलते कुछ दूसरा बोल रहा हूँ, समझ में नहीं आ रहा है आपको। तो बस बॉडी लैंग्वेज आप नोट करो, इसके ऊपर आप बात करो, ठीक है। तो कोई भी आप एक सब्जेक्ट तैयार करते हो तो उसको व्हाइट बोर्ड में एक्सप्लेन करना एक बहुत बड़ा आर्ट होता है, ठीक है। तो वो आर्ट आपको सीख के जाना है, क्योंकि यहाँ पे आपको जो है पूछा जाएगा जरूर व्हाइट बोर्ड पे कोई ना कोई कंसेप्ट एक्सप्लेन करने के लिए, ठीक है।
और तो बाकी जो भी आप लोगों के अंदर मतलब अगर कोई डाउट रहता है कोई भी टॉपिक पे इंटरव्यू लेके, तो मैं आप लोगों से बोलूँगा कि आप लोग कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिएगा। तो ये पार्ट 1 था वीडियो का, तो पार्ट 2 मैं आप लोगों के ऊपर छोड़ता हूँ। तो अगर मेरे पास एम्पल नंबर ऑफ डाउट्स आते हैं आप लोगों की तरफ से, बहुत सारे डाउट्स आते हैं कि इंटरव्यू में क्या क्या करे क्या ना करे, तो मैं फिर पार्ट 2 इस वीडियो का बनाऊंगा आप लोगों के लिए, ठीक है। तो आज का वीडियो सेशन बस इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा वीडियो को, और मेरे telegram group को आप लोग सब लोग ज्वाइन कर लीजिएगा, ठीक है। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। Thank you.